IPL 2022 के लिए चेन्नई सुपर किंग्स ने घोषित की अपनी 20 सदस्य टीम। इन खतरनाक खिलाड़ियों को टीम में किया शामिल। हार्दिक पांड्या, राशिद खान जैसे कई खिलाड़ी टीम में हुए शामिल। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारे चैनल Dhaker Cricket में। IPL 2022 के लिए चेन्नई सुपर किंग्स ने अपनी टीम घोषित कर दी है, जिसमें कई शानदार खिलाड़ियों को मौका दिया गया है। तो दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में पूरी टीम बताएंगे कि आखिरकार कौन से वो 20 खिलाड़ी है जो IPL 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से हमें खेलते हुए नजर आएंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप भी चाहते हैं कि चेन्नई सुपर किंग्स एक बार फिर शानदार परफॉर्मेंस करे IPL 2022 में, तो कर दीजिए इस वीडियो को दिल से एक लाइक और साथ ही साथ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें। तो दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम आपसे पूछना चाहते हैं कि आप अपने कौन से फेवरेट खिलाड़ी को चेन्नई सुपर किंग्स में एक बार फिर खेलते हुए देखना चाहते हैं। आप हमें अपनी महत्वपूर्ण राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तो दोस्तों, IPL 2021 की चैंपियन चेन्नई सुपर किंग्स एक बार फिर IPL 2022 में डिफेंडिंग चैंपियन अपने खिताब को बचाने के लिए मैदान पर उतरेगी। चेन्नई सुपर किंग्स की बात करें तो इस समय इस टीम के पास कई शानदार खिलाड़ी मौजूद हैं, जो कि चेन्नई सुपर किंग्स को एक बार फिर IPL 2022 में चैंपियन बनाने की ताकत रखते हैं। हम बात कर रहे हैं टीम के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की, जो कि अब तक टीम को 4 खिताब दिला चुके हैं और पांचवें खिताब के लिए मैदान पर उतरने वाले हैं IPL 2022 में। महेंद्र सिंह धोनी को यहां पर चेन्नई सुपर किंग्स ने रिटेन कर लिया है। महेंद्र सिंह धोनी एक बार फिर हमें कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से अब तक शानदार कप्तानी करते हुए इन्होंने टीम को 4 खिताब दिला दिए हैं और पांचवें खिताब के लिए भी तैयार हैं। तो दोस्तों, हम आपको बताएंगे पूरी डिटेल में कि कौन कौन से खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी इस बार अपनी टीम में शामिल करने जा रहे हैं, जिससे कि IPL 2022 का खिताब चेन्नई सुपर किंग्स एक बार फिर अपने नाम कर सके। तो दोस्तों, चेन्नई सुपर किंग्स वैसे तो एक ऐसी बैलेंस टीम है जो हमेशा अपने उन्हीं खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरती है जो कि पिछले साल अच्छा परफॉर्मेंस किया हो, लेकिन इस बार टीम के लिए मुसीबतें खड़ी होने वाली हैं, क्योंकि सभी उन खिलाड़ियों के साथ टीम वापस नहीं उतर पाएगी। इसका सबसे बड़ा कारण है मेगा ऑक्शन, जहां पर टीम के कई खिलाड़ी यहां पर टीम से बाहर हो चुके हैं। चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने 4 खिलाड़ी रिटेन कर लिए हैं, लेकिन बाकी खिलाड़ियों को जिन्होंने खिताब जिताया है IPL 2022 का, उन्हें ऑक्शन में एक बार फिर अपनी टीम के साथ शामिल करने की कोशिश करेंगे महेंद्र सिंह धोनी। वैसे आपको बता दें दोस्तों कि चेन्नई सुपर किंग्स ने महेंद्र सिंह धोनी, रविंद्र जडेजा, ऋतुराज गायकवाड़ और मोइन अली जैसे 4 खतरनाक खिलाड़ियों को अपनी टीम में शामिल कर लिया है, यानी कि इन चारों खिलाड़ियों को अपने पास रखा है, इन्हें रिटेन किया है। वहीं पर दोस्तों, इसके अलावा हम बात करें चेन्नई सुपर किंग्स के लिए IPL 2021 में शानदार परफॉर्मेंस करने वाले Faf du Plessis, Robin Uthappa, DJ Bravo, Deepak Chahar, Suresh Raina और शार्दुल ठाकुर को इस टीम ने रिलीज कर दिया है।
आपको बता दें कि सुरेश रैना इस टीम के सबसे बड़े प्लेयर रहे हैं, जिन्होंने पिछले साल भले ही अच्छा परफॉर्मेंस ना किया हो, लेकिन इस टीम के लिए अब तक सुरेश रैना ने चारों खिताबों में शानदार योगदान दिया है। तो वहीं पर इसके अलावा अंबाती रायडू भी इस टीम के एक महत्वपूर्ण बल्लेबाज थे, जिनको भी इन्हें रिलीज करना पड़ा है। लेकिन अब एक बार फिर ऑक्शन में उन्हें अपनी टीम में फिर से शामिल करने का मौका रहेगा। लेकिन टीम चेन्नई सुपर किंग्स ने अपने जिन 4 खिलाड़ियों को रिटेन किया है वो काफ़ी शानदार हैं और बेहतरीन खिलाड़ी भी हैं। महेंद्र सिंह धोनी जहां बेहतरीन कप्तानी करते हुए नजर आते हैं, तो इसके अलावा गायकवाड़ इस समय काफ़ी शानदार फॉर्म में है। रविंद्र जडेजा इस टीम के अगले आने वाले कप्तान होने वाले हैं, तो उन्हें यहाँ पर 3 साल के लिए रिटेन कर लिया गया है। तो वहीं पर मोइन अली भी शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं टीम के लिए। तो वहीं पर इसके अलावा दोस्तों नए खिलाड़ियों की हम बात करें कि आखिरकार कौन कौन से खिलाड़ियों को चेन्नई सुपर किंग्स टारगेट करने जा रही है और अपनी टीम में शामिल करेगी, तो उन खिलाड़ियों के नाम यहाँ पर सबसे पहले आता है भारतीय टीम के ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या का, जिनको मुंबई इंडियंस ने रिलीज कर दिया है। अब हार्दिक पांड्या हमें चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। हार्दिक पांड्या महेंद्र सिंह धोनी की निगरानी में एक बेहतरीन ऑलराउंडर का रोल निभा सकते हैं, तो साथ ही साथ बेहतर फिनिशर बन सकते हैं। वैसे महेंद्र सिंह धोनी के फेवरेट माने जाते हैं हार्दिक पांड्या, तो ये हमें चेन्नई की तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। इसके बाद दोस्तों हम ईशान किशन को भी चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से ही इस बार खेलते हुए देखेंगे। एक बेहतरीन विकेटकीपर बल्लेबाज के तौर पर ये महेंद्र सिंह धोनी के साथ खेल सकते हैं। तो वहीं पर इसके बाद दोस्तों हम बात करें यहाँ पर राशिद खान की, तो ये करामाती खान भी इस बार चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के हिस्सा होने जा रहे हैं। राशिद खान अपनी शानदार गेंदबाजी से चेन्नई की टर्निंग पिचों पर बल्लेबाजों के लिए काल बनकर साबित हो सकते हैं और IPL 2022 में चेन्नई सुपर किंग्स के सबसे बड़े प्लेयर बनने वाले हैं राशिद खान। वहीं पर इसके बाद दोस्तों हम बात करें यहाँ पर ऑलराउंडरों में एक और ऑलराउंडर जोड़ने की, तो वो है लियाम लिविंगस्टोन, जो कि टीम के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकते हैं। लियाम लिविंगस्टोन जिस नंबर पर चाहे वहां पर बल्लेबाजी कर सकते हैं और साथ ही साथ गेंदबाजी में भी कमाल कर सकते हैं और T20 में सबसे ज़्यादा छक्के जड़ने वालों की रेस में यह भी इस समय शामिल है। तो हमें अगले सीजन में चेन्नई की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे लियाम लिविंगस्टोन। इसके बाद दोस्तों हम बात करें बेन स्टोक्स की, तो यह भी चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा होने वाले हैं। वैसे बेन स्टोक्स पिछले साल राजस्थान रॉयल्स का हिस्सा थे, लेकिन इसके बाद इन्होंने क्रिकेट से थोड़ा रेस्ट लिया, जिसके चलते ये हमें खेलते हुए नजर नहीं आए थे। लेकिन इस बार ये चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा होने वाले हैं और साथ ही साथ चेन्नई के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं, क्योंकि पहले भी धोनी के साथ ये खेल चुके हैं। वहीं पर इसके बाद दोस्तों हम बात करें कंगिसो रबाडा की। कंगिसो रबाडा भी इस बार हमें चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हुए दिखेंगे। दिल्ली कैपिटल ने कंगिसो रबाडा को रिलीज कर दिया था, जिसके बाद अब ये चेन्नई सुपर किंग्स का हिस्सा बनते हुए दिखेंगे इस साल। यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स सबसे ज्यादा टारगेट इन्हीं खिलाड़ियों पर करेगी, जिनमें हार्दिक पांड्या, ईशान किशन, राशिद खान, Kagiso Rabada, Liam Livingstone और बेन स्टोक्स रहने वाले हैं। इसके अलावा अपने कुछ खिलाड़ियों को वापस अपने स्क्वाड में शामिल करेंगे, जिनका नाम है अंबाती रायडू, सुरेश रैना, नारायण जगदीशन और साथ ही साथ यहाँ पर Faf du Plessis, Robin Uthappa जैसे खिलाड़ियों के साथ साथ दीपक चाहर और शार्दुल ठाकुर को भी अपनी टीम में वापसी करवाएंगे महेंद्र सिंह धोनी। तो चलिए अब जान लेते हैं 20 सदस्यीय पूरी स्क्वाड के बारे में हम।
तो दोस्तों IPL 2022 में एक बार फिर हमें टीम की कप्तानी करते हुए नजर आएंगे महेंद्र सिंह धोनी, जो कि अपने पांचवें खिताब पर इनकी नजर होगी। यानी कि टीम के पहले खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी होंगे IPL 2022 में भी और टीम के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं। बल्ले से हालांकि पिछले कुछ समय से इनका बल्ला खामोश है, लेकिन इस बार अलग रूप हमें देखने को मिल सकता है। तो वहीं पर दूसरे खिलाड़ी यानी कि टीम के वॉइस कप्तान होंगे रविंद्र जडेजा, जो कि इस टीम के फिलहाल सबसे महंगे खिलाड़ी हैं। रविंद्र जडेजा से भी यहाँ पर टीम को बेहतरीन परफॉर्मेंस की उम्मीद होगी और ये बेहतरीन ऑलराउंडर भी है। वहीं पर दोस्तों इसके बाद टीम के तीसरे खिलाड़ी है Moin Ali, जो कि बेहतरीन ऑलराउंडर परफॉर्मेंस कर सकते हैं। सीजन 2021 में इन्होंने बल्ले से कमाल का परफॉर्मेंस किया था और उम्मीद है कि अब ये गेंद से भी कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखाएंगे इस सीजन में। यानी कि मोइन अली इस टीम के बेहतरीन प्लेयर माने जाते हैं। वहीं पर बात करें चौथे खिलाड़ी की तो वो होंगे ऋतुराज गायकवाड़, जो कि इस समय बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। ऋतुराज ने यहाँ पर ऑरेंज कैप भी जीता था IPL 2021 में, तो उसी तरह का परफॉर्मेंस की उम्मीद करेगी एक बार फिर चेन्नई सुपर किंग्स। वहीं पर दोस्तों पांचवें खिलाड़ी की बात करें तो यहाँ पर रहने वाले हैं फेफ डुप्लेसिस, जो कि इस टीम के बेहतरीन ओपनर हैं और काफी समय से लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस करते आ रहे हैं। तो वहीं पर छठे खिलाड़ी के तौर पर हमें दिखने वाले हैं रॉबिन उथप्पा, जो कि टीम के लिए एक बार फिर यहाँ पर बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकते हैं और इन्होंने कहा भी है कि एक सीजन में ये 1000 से ज़्यादा रन बनाएंगे। हो सकता है ये सीजन इनका चेन्नई के लिए इस साल हो। वहीं पर दोस्तों सातवें प्लेयर के तौर पर हार्दिक पांड्या रहेंगे, तो आठवें प्लेयर के तौर पर ईशान किशन, नौवें खिलाड़ी के तौर पर राशिद खान इस टीम का हिस्सा होंगे। यानी कि इन तीन खिलाड़ियों को यहाँ पर बेहतरीन कीमत पर खरीद सकती है टीम और अपनी टीम को मजबूत बनाने वाली है। इसके बाद 10वें खिलाड़ी के तौर पर DJ Bravo रहने वाले हैं, तो 11वें खिलाड़ी के तौर पर सैम करन रहने वाले हैं। वहीं पर 12वें खिलाड़ी के तौर पर कंगिसो रबाडा रहेंगे, तो 13वें खिलाड़ी के तौर पर दीपक चहर इस टीम का हिस्सा होंगे। 14वें खिलाड़ी के तौर पर शार्दुल ठाकुर, तो 15वें खिलाड़ी के तौर पर वाशिंगटन सुंदर रहने वाले हैं। 16वें खिलाड़ी के तौर पर लियाम लिविंगस्टोन, तो 17वें खिलाड़ी बेन स्टोक्स होंगे। 18वें खिलाड़ी सुरेश रैना, तो 19वें खिलाड़ी अंबाती रायडू और 20वें खिलाड़ी नारायण जगदीशन होंगे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको चेन्नई सुपर किंग्स की यह स्क्वाड, जिसमें इन खतरनाक खिलाड़ियों के शामिल होने की पूरी उम्मीद है? तो क्या लगता है अगर स्क्वाड इस तरह की रही, अगर यही खिलाड़ी शामिल होते तो क्या चेन्नई सुपर किंग्स एक बार फिर इस खिताब को अपने नाम कर पाएगी या नहीं? हमें अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।